दमोह जिले के जवेरा थाना अंतर्गत आने वाली SINGRAMPUR_POLICE_CHOKI में स्टाफ की कमी है, लेकिन यह चौकी जबलपुर की सीमा से लग सटे और दमोह की सीमाओं में आने वाले 40 गांवों का निरीक्षण करती है। यहाँ होने वाली घटनाओं पर काम करती है, वहां के अपराधों पर नियंत्रण रखती है, लेकिन यहाँ पर स्टाफ की कमी है। ऐसे में यहाँ पर की पुलिस को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दमोह जिले की अंतिम सीमा पर जवेरा थाना के अंतर्गत बनाई गई SINGRAMPUR_POLICE_CHOKI, जो अपने क्षेत्र की 40 गांव दिख रही है, रात दिन स्टाफ की कमी होने से आए दिन परेशानी का सामना करना पड़ रही है। वहीं दमोह जबलपुर सीमा होने के कारण आए दिन तस्कर लोग घूमते रहते हैं। दमोह से जबलपुर सीमा में आराम से वे प्रवेश कर लेते हैं, जो कि SINGRAMPUR_POLICE_CHOKI जबलपुर सीमा से लगी हुई है, लेकिन स्टाफ की कमी से यहां पर देखरेख का अभाव होता है। SINGRAMPUR_POLICE_CHOKI में पुलिस बल की कमी का हमेशा अभाव बना रहता है। यहां पर 3 आरक्षक, 2 महिला आरक्षक और एक एएसआई सहित स्टाफ की मौजूदगी है। एक आरक्षक ड्यूटी डायल 100 में रात्रि के गश्त के दौरान लगा दी जाती है, तो सुबह स्टाफ में आरक्षक नहीं रहते। अगर कोई घटना घटित हो जाए तो थाने से पुलिस बुलाना पड़ती है। जबलपुर सीमा से लगे अवैध कारोबारियों का आना जाना भी यहाँ पर बना रहता है। स्टाफ की कमी होने से कोई देखने वाला नहीं। वहीं 40 गांव के बीच एक पुलिस चौकी है। अगर एक साथ दो घटनाएं अलग-अलग स्थानों पर हो जाएं तो SINGRAMPUR_POLICE_CHOKI में पदस्थ पुलिस बल न होने से भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है।